दीदी ये वाला सवाल देखो ना समझ नहीं आ रहा कौन सा ये वाला अहे पगली ये तो बहुत आसान है देख पहले इसे जोड़ना है और फिर इसमें से घटा देना है सिंपल अरे हाँ दीदी तुमने तो कितने आसानी से कर दिया और मैं कफे माता मार रहे थी कई बार माता मारने की जरुवत नहीं होती बस नजरिया बदलने से बात बन जाती है सही कहती हो दीदी अच्छा ये बताओ वो कॉलिज का फॉर्म भर दिया तुमने नहीं मैं नहीं भरूँगे उसे मैंने तो कुछ और सोचा है हैं ऐसा क्या सोचा है मुझे भी बताओ मुझे यहां गाओं में रहकर नहीं पढ़ना अपने गाओं के कॉलिज में ना तो मेरा मन पसंद कोर्स है और न अच्छे टीचर्स मुझे तो शेहर जाकर पढ़ना है हाई राम शेहर जाओगी और तुम्हारे साथ कौन रहेगा वहाँ कोई नहीं मैं अकेली रहकर पढ़ाई करूंगी वहाँ यहाँ अकेली रह लोगी दीदी हाँ उसमें कौन सी बड़ी बात है अरे बारवी में इतने अच्छे नंबर लाने का क्या फाइदा अगर सारी जिन्दगी गाओं में ही बितानी है तो हम् और तुम शेहर जाकर बस इसी सोचने तो बेडा गर करके रखा है यह बात तो सही है दीदी सच बताओं तो मुझे भी शेहर जाकर पढ़ने में कोई बुराई नहीं लग बस वहाँ के टिम टाम से डर लगा है हाँ हाँ टिम टाम मतलब दीदी मेरी एक दोस्त पतारी थी उसके मामा की बेटी गाउं से शेहर गई थी पढ़ने लेकिन वहाँ जाकर एक नमबर की खमंडी और पत्तमीज हो गई वो और तो और तुमें पता है वो तो सिगरेट भी पीने लगी है हाँ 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 तो क्या हुआ शेहर की जिन्दगी अलग है लोग बदली जाते हैं वहाँ जाकर नहीं दीदी तुम अगर शेहर जाओ तो कभी मत बदलना ऐसे केरी है जैसे कली जारी हूँ मैं अभी तो बाबा को मनाना है जो सबसे मुश्किल काम है तुम फिक्र मत करो दीदी हम दोनों मिलकर बाबा को मना ही लेंगे सीमा और माला सगी बहनी थी सीमा छोटी थी और माला बड़ी दोनों ही पढ़ने में बहुत होश्यार थी माला ने हाली में बहुत अच्छे नंबरों से 12 में की परिक्षब पास की थी और अब वो शेहर जाकर बीकॉम की पढ़ाई करना चाती थी उसके पिता लालचंत के गाउं में कई खेट थे वो माला को पढ़ने के लिए शेहर भीच सकते थे लेकिन फिर भी उन्हें मनाना इतना आसान नहीं था क्या शेहर ना बिटिया जो करना है यही रह कर कर लो वहाँ अकेली कैसे रहोगी रह लूँगी बाबा मैंने सब पता कर लिया है कॉलिज का अपना हॉस्टल है जहां स्टुडेंट्स आराम से रह सकते है सब कुछ बहुत अच्छा है वहाँ मेरा यकीन कीजिए वहाँ जाकर मेरी जिंदगी बदल जाएगी सच में बटिया तुम्हारी मा को तुम्हारी जरूरत है सारी जिंदगी घर संभालते-संभालते ठक गई है वो और वैसे भी तुम तो पढ़ने में इतनी होश्यार हो यहां गाउन से भी बहुत कुछ कर सकती हो फिर शहर जाने की क्या जरूरत जरूरत है बाबा क्योंकि दीदी का मन है शहर जाकर पढ़ने का आप उन्हें जाने दीजे और मैं होने यहां मा के साथ मैं यही रहूंगी हमेशा यह वादा है मेरा सीमा की बात सुनकर लाल चन माला को शहर भीजने के लिए तयार हो जाता है माला शहर के एक नामी कॉलेज में एडमिशन ले ले लेती है और वहीं होस्टल में रहकर पढ़ने लगती है वो गाउं से शहर अपने बहतर भविशे को सजाने की ले गई थी लेकिन धीरे धीरे उसके लिए बाकी चीज़ें ज़्यादा जरूरी हो गए सीमा का डर सही साबित हो रहा था माला शहर जाकर बदलती जा रही थी माला तयार रहना आज रात का प्लान है वोर्डन की सोने के बाद निकलेंगे सब अच्छा ठीक है यार बढ़कर एक्जाम है अरे यार अब तु ना टक मत शुरू कर एक्जाम्स तो आते ही रहते हैं लेकिन डिसको पार्टी का ये मौका बार बार नहीं मिलता हुम्म बाद तो तेरी ठीक है चल फिर चलती हूं मैं दोस्तों के साथ गुरना फिरना पार्टी करना अब यहीं सब माला को पसंद था इस तुने ये बाद बाबा को तो नहीं बताई ना दीदी अभी तो नहीं बताई लेकिन उन्हें बताना तो पड़ेगा ना वो पुछेंगे तो नहीं उन्हें कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है मैं घर आओंगे छुट्टियों में तो संभाल लूँगे सब बस तू अपना मूँ बंदी रखना समझी चल अब फोन रखते हूं में मेरे दोस्त बुला रहे मुझे दीदी ये सब सही नहीं है तुम शहर पढ़ने गई हो या ये सब करने तू एक नमबर की गवार और बेवकूफ है सीमा ये सब शहर में रहने के तो और तरीके हैं समझी दोस्तों के साथ थोड़ी से ड्रिंक कर ली तो क्या हुआ कुछ गलत नहीं है इसमें ना दीदी जो गलत है तो गलत है तुम वापस आजो तुमारा कॉलिज तो खत्मी होने वाला है ना तू पागर है क्या मुझे गाँ वापस कभी नहीं आना तो अब वहारेकर करोगी क्या तुमारे माग्स भी ऐसे नहीं है कि कोई अच्छी नौकरी मिल जाये तुमें तो क्या हुआ अरे स मुझे शेहर जाकर समझ में आया है कि असल में पढ़ाई वड़ाई से कुछ भी नहीं होने वाला मैंने तो अपनी लाइफ सेट कर ली है क्या मतला देख मेरे कॉलेज में एक लड़का है राजीव वो लट्टू है मुझ पर उसके पापा बहुत बड़े आत्मी है बस अब अब राजीव से शादी करनी है मुझे तो क्या दीदी ये ये सोचकर तो नहीं गई थी तुम शेहर तुमें तो अपना करियर बनाना था ना और वैसे भी बाबा इस शादी के लिए नहीं मानेंगे तो नहीं मानें तो ना माने राजीव मुझ से हर हाल में शादी करने को त माला अपने परिवार की मर्दी के खिलाब शहर में शाभी करने थी इसका पती राजीव अपने पिता का बिजनेस संभालने लगा एक अमीर घर की बहु बनने के बाद माला ने कभी पलट कर नहीं देखा यहां तक कि उसने कभी किसी को अपने माता पिता और बहन के बारे में भी नहीं बताया वो नहीं चाहती थी कि गाउं में रहने वाले उसके परिवार के बारे में कोई जाने और इस बात को लेकर उसके रेपुटिशन खराब हो दूसरी तरफ सीमा ने गाउं में ही रहकर ना सर्फ अपनी पढ़ाई पूरी की बलकि अब वो अपने साथ साथ अपने गाउं का भविश्य भी सवार रहे थी आज उसने गाउं के गरीब बच्चों को पढ़ाया गरीब किसानों को सरकार की योश्टाओं से जुड़ने में मदद की लोगों को नई तक्नीकों के बारे में बताया जिससे गाउं में बहुत प्रगति सीमा बिटिया तुम्हारी वज़ा से अपने गाउं की तो सूरत ही बदल गई सच में लालचंद जी साक्षात मा सरस्वती है आपके बिटिया सीमा को अशुरवात देते हुए उसके पिता लालचंद की आँखों में नमी थी सीमा समझ गई कि उसके पिता के मन में क्या चल रहा है वो सीमा के लिए बहुत खुश थे लेकिन साथ ही माला के बारे में सोच कर दुखी भी थे सीमा को भी माला की बहुत याद आती थी लेकिन वो खुद नहीं जानती थी कि माला कहा है और कैसी है ऐसे ही वक्त गुसरता गया सीमा ने अपनी पढ़ाई जारी रखी और अब वो कॉम्पटीशन्स की तैयारी करने लगी दूसरी तरफ माला की जिंदगी में भूचा लाया हुआ था राजीव इतना परिशान होने की ज़रूरत नहीं है पैसो का इंतजाम हो ही जाएगा कही न कहीं से कहां से हो जाएगा कैसे हो जाएगा मेरी कंपनी डूबने की कगार पर है और तुम्हें अभी जूटी तसली दीनी है मेरा ही दिमाग खराब था चो तुमसे शादी करके अपनी जिन्दगी बरबाद कर ली मैंने पापा की बात मान लेता तो आज ये दिन न देखना पड़ता मुझे क्या मतलबे तुम्हारा मैंने क्या किया है अरे कुछ नहीं किया यही तो रोना है बस बोज बन कर मेरे गले पड़ गई मंतरी जी की बेटी का रिष्टा आया था मेरे लिए लेकिन नहीं मेरे किस्मत में तो तुम्हें पालना ही लिखा था ना माला जल्दी से तयार हो जाओ तुम्हें मेरे साथ चलना है लेकिन कहा है मुझे पता चला है कि अपने बैंक में नई मैनेजर ने जॉइन किया है लेडीज है तो तुम्हारे बात करने से ज़्यादा फर्क पड़ेगा तुम कैसे भी उन्हें मना लेना अब सब तुम्हारे हाथों में कुछ भी करके लोन माफ होना चाहिए समझी राजीव और माला बैंक समझते हैं बड़ी मुश्किल से उन्हें बैंक मैनेजर का अपॉइंटमेंट मिलता है राजीव बात करने के लिए माला को अकेले भेजता है माला जैसे ही बैंक मैनेजर को देखती है उसकी आँखे खुली की खुली रह जाती है सीमा तू बैंक के नई मैनेजर कोई और नी बल्कि माला की छोटी बहन सीमा थी दोनों बहने इतने सालों بعد एक दूसरे के सामने थी लेकिन अब सब कुछ बदल चुका था सीमा पर लिखकर बैंक मैनेजर बन चुकी थी और माला उसी बैंक की कर्जदार सीमा ने फौरण अपनी कुर्सी से उठकर माला को गले से लगा लिया माला की आँखों से आंसु बहने लगे जिसके साथ उसका सारा घमन भी बह गया हालांकि वो चाह कर भी वो ना कर सकी जो राजीव ने उससे करने की जा